नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Anshu Kumar Singh और आप देख रहे हैं Anshu Creative. हमारे और आपके चैनल पे हम दोनों का स्वागत है दोस्तों। दोस्तों आज हम बात करने के लिए आए हैं, जब भी आप अपना घर बनाते हैं ऐसे में आपकी दीवार और आपके पड़ोसी की दीवार आपस में चिपक रही है तो ऐसे में वहाँ पे Joint बन जाता है। तो बहुत से लोग क्या करते हैं कि उसमें पन्नी लगाते हैं, जो सही भी है, पन्नी ज़रूर लगानी चाहिए। दोस्तों पन्नी जो लगानी थी इसके ऊपर भी मैंने एक पर्टिकुलर वीडियो बना रखी है, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो वो भी आप देख सकते हैं। आज की वीडियो हमारी पन्नी लगाने के ऊपर नहीं है। अब मान लीजिए क्या कुछ लोग पन्नी लगाते हैं, कुछ लोग क्या करते हैं छत के बिल्कुल एंड में आकर के मैंने देखे काफ़ी बार गैप छोड़ देते हैं और ये गैप आगे चल करके बहुत ज़्यादा दिक्कतें करता है आपके घर में और साथ में साथ साथ में आपके पड़ोसी के घर में भी। ऐसे में आने वाले बरसात के टाइम पे खासकर जब बरसात का टाइम आ जाता है तो वहाँ पे क्या होता है कि आपको सीलन आती है, क्योंकि बरसात का पानी आपके दीवार से होते हुए, अगर आपकी दीवार ऊंची है तो आपके दीवार से होते हुए उस गैप में चला जाता है। नहीं तो काफ़ी बार क्या होता है, पड़ोसी की दीवार ऊंची है तो उसकी दीवार से लगते हुए उस गैप में चला जाता है, जो आप दोनों दीवार चिपकी हुई है, जैसे आप पिक्चर में देख भी रहे हैं इस हिसाब से। तो ऐसे में बहुत वहाँ पे सीलन आने की हंड्रेड परसेंट हंड्रेड परसेंट गारंटी होती है। जब सीलन आएगा तो वहाँ पे आपका पपड़ी लग जाएगी, पेंट की पपड़ी निकल जाएगी, जो आपने पेंट लगा रखा है उसकी पपड़ी निकल जाएगी, जो आपने रंग पोत रखा है अपने घर में उसका बहुत पपड़ी निकल जाएगी, साथ में आपका plaster भी खराब होगा। ये बहुत ज़्यादा लोग ध्यान नहीं देते हैं इस बात पे, लेकिन ये बहुत इंपॉर्टेंट थिंग है, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है कि जब भी आप अपने घर का काम करवा रहे हैं तो काम के एंड में हमेशा ये याद रखें कि जब भी अपने बाउंड्री Wall जो आपके आपके पड़ोसी के और अपने दीवार है उसके बीच में जो गैप है उसको ढंग से एंड में फील करवाएं, मतलब भरवाएं। अगर आपने पन्नी नीचे से लगवाते हुए आ रहे हैं तो पन्नी को लगवाते हुए आएँ, और बट जहाँ पे आपका ख़त्म हो गया काम वहाँ पे पन्नी को काट के उस गैप में घुसा दें, प्लस उसमें मसाला भर दें। मोटार, मसाला से मेरा तात्पर्य है मोटार, जो भी आपने मसाला चुनाई में यूज़ करते हैं, मोटार जो चुनाई में यूज़ करते हैं, वो उस मोटार को ढंग से आप उस गैप में भर दें। और ढंग से गैप में भरने के बाद एंड में आपको क्या करना है, वाटरप्रूफिंग। जब ये मोटार भर रहे हैं ना दोस्तों तो कोशिश कीजिए कि वाटरप्रूफिंग केमिकल इसमें ज़रूर यूज़ कीजिए। और वाटरप्रूफिंग केमिकल यूज़ करने का बेनिफिट यहाँ पे ये हो जाता है कि जो आपने मो, मोटार यूज़ करना है, उसमें जो भी अब पानी जाता है वो सीलन जल्दी नहीं हो पाता है। आपने उस गैप में मोटार भर दिया, मोटार भरने के बाद आपको एंड में क्या करना है, पड़ोसी की दीवार और अपनी दीवार, वहाँ पे आपको टेपर कर देना है। आप चाहे तो जिसकी दीवार नीचे, आपकी दीवार नीची हो चाहे पड़ोसी की दीवार नीची हो, तो वहाँ पे आपको अपनी दीवार से होते हुए उसकी दीवार पे पूरा टेपर करना है। पूरा चार इंची की वॉल तो चार इंची तक टेपर कीजिए। और दोस्तों मिनिमम टू मिनिमम चार इंची या छः इंची का टेपर, अगर, अगर वो दीवार उनकी मोटी है तो मोटी तो फिर कोई बात ही नहीं है, तो तो फिर कम से कम चार इंची का टेपर होना ही चाहिए। चार इंच का टेपर कीजिए। इससे दोस्तों बेनिफिट क्या होगा, जब भी आपका बरसात का पानी पड़ेगा, मान लीजिए बरसात का पानी हुआ तो आपके दीवार से या फिर आपके पड़ोसी की दीवार से लगते हुए वो सीधा छत पे आ जाएगा और सीधा वो ड्रेन में चला जाएगा। इससे बेनिफिट क्या हो गया कि आपके वो गैप में पानी नहीं गया और वहाँ पर सीलन नहीं हुई। ये बहुत इंपॉर्टेंट थिंग है। लोग बहुत सारी गलतियाँ कर देते हैं और फिर घर बनने के बाद सोचते हैं इसको हम ठीक कैसे करें। तो ये ठीक करने के कुछ उपाय हैं। और प्लस दोस्तों जब भी आप साइट पे काम करते हो, अपना घर बनवाते हो, तो यहाँ पे छोटे छोटे बातों पे आप एक अपना अपना दिमाग लगा सकते हो। यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें हो सकती है। मैंने एक उपाय बताया है, इसके अलावा भी दोस्तों बहुत सारे ऐसे ऐसे उपाय हैं जो आप इसमें कर सकते हैं। अगर आपको इन कुछ उपाय पता है तो मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के ज़रूर बताएँ। बाकी दोस्तों मैं इस चीज़ के ऊपर एक वीडियो और लाऊंगा जो जिसमें मैं कुछ डिफाइन करके आपको बताऊंगा और आपको पता चल जाएगा कि आप इसमें और क्या-क्या उपाय करते हैं। लेकिन ये मेन है, अगर आप कुछ नहीं कर सकते तो ये तो आप घर बनते बनते आप ये तो कर ही सकते हो। एटलीस्ट कोशिश की दोस्तों, जिस टाइम आपने बाउंड्री Wall करवाई उसी टाइम पे आपको मसाला भर देना है और उसी टाइम पे आपको plaster उस जगह करवा के टेपर कर देना है। ये इसलिए बोल रहा हूँ दोस्तों, काफ़ी बार क्या होता है कि टेपर करवाते टेपर करने में कर देते हैं हम लेट। आपने बाउंड्री Wall बनवाया, बाउंड्री Wall के plaster करवाया, फिर उसके बाद आपने बाकी घर का plaster करवा लिया। ऐसे में जो आपने जो जो दीवार आपकी पड़ोसी की दीवार से चिपक रही थी वो हो जाती है, सूख जाती है। और फिर बाद में एंड में जाके जब आपको ध्यान आता है कि जी ये टेपर करवाना बहुत ज़रूरी था, वहाँ पे आप एंड में जाके उसमें plaster करवाते हो, उसको टेपर करवाते हो। वहाँ ही टेपर पे करवाने में आपकी गलती होती है दोस्तों। वहाँ पे एटलीस्ट जब टेपर करवाते हो तो आप सीमेंट का घोल मार के करवाएं, नहीं तो अगर दीवार कुछ ज़्यादा प्लेन है तो वहाँ पे टक मार के करवाएं, थोड़ी सी टक मार ले हथौड़ी छेनी से। और दोस्तों टक मारने का करवाएं तो इससे बेनिफिट क्या होगा, जो आप जो टेपर करवाया है वो पड़ोसी के दीवार में प्लस आपकी दीवार में अच्छी तरह से चिपक जाएगा।
नहीं तो काफ़ी बार क्या होता है, जो टेपर आपने करवाया है वो कुछ टाइम होने के बाद उखड़ जाता है और बहुत उखड़ के अलग हो जाता है आपकी दीवार से भी प्लस पड़ोसी की दीवार से भी, और जो कि बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाता है। फिर बाद में आपका वही कंडीशन आ जाती है कि बरसात आएगी, पानी घुस जाएगा दीवार में, फिर सीलन आएगा। तो दोस्तों यही थी आज का टॉपिक हमारा। बस मेरा यही था आज का बताने का आपको कि आप इन बातों का ध्यान रख करके अपने घर में सीलन आने से रोक सकते हैं, प्लस अपने घर का नुकसान होने से रोक सकते हैं, प्लस अगर आपने ध्यान रखा तो पड़ोसी का भी नुकसान होने से बचा सकते हैं। चलिए दोस्तों वीडियो समाप्त करते हैं। वीडियो समाप्त करने से पहले आपसे एक ही रिक्वेस्ट है, हाथ जोड़ करके नीचे लाल बटन को सब्सक्राइब कर लिया। सब्सक्राइब करने के बाद नोटिफिकेशन बेल बजाना बिल्कुल भी ना भूलो दोस्तों। और दोस्तों नोटिफिकेशन बेल बजाने का बेनिफिट ये है कि जो भी हम इस तरह की नॉलेजफुल वीडियो लाते हैं घर बनाने जुड़ी हुई, वो सीधी आप तक पहुंचती है और आप हमारी ऐसी वीडियोस, नॉलेजफुल वीडियोस देख सकते हैं और देखने के बाद अपनी नॉलेज गेन कर सकते हैं अपने घर बनाने के बारे में। चलो दोस्तों, जय हिंद, जय भारत। जल्दी ही मिलते हैं एक और नॉलेजफुल और बहुत ही शानदार वीडियो में।